साग के शोकिनों के लिए विंटर इस्पेशल में आज हम सर्सो के साग की रेसिपी लेकर आए हैं नमस्ते दोस्तों मैं कवीता स्वागत है आपका रादा की रेसिपी बिवानी में तो चलो रेसिपी बनाना शूब करते हैं सर्सों को साग बनाने के लिए परात में हमने एक बंच सर्सों को साग एक बंच बतुयों को साग और आदा बंच पालक लिया है सबसे पहले सर्सों को साग साफ करेंगे इसके लिए सर्सों की पत्तियों को हम अटा देंगे और मोटी डंडियों को साइड में रखेंगे, इससे फैकना नहीं है, बाद में यूस करेंगे सरसो को साग काटने से पहले इन्हें वाश जरूर कर लें, क्योंकि हरी सब्चियों को काट कर वाश करने से इनके पोशक तादू निकल जाते हैं अब इन पत्तियों को मोटरा या पतला जिसा चाइ काट लें, हम इन्हें वाश करना भूल गए थे, तो बाद में वाश करेंगे सारा सरसों को साग हमने काट लिया है सारी डंडिया हमने इकट्टी कर ली है अब मोटी डंडियों को गन्नी की तरे भार वाला ऐसा चील कर अलग करेंगे बीच वाला सोफ्ट पार्ट रखेंगे सारी डंडिया ऐसी तरह चील कर त्यार करेंगे डंडियों को चीलने के बाद पतला पतला काट लेंगे सारी डंडिया हमने शितरा काट कर तियार कर ली है अब बारी है बत्वे की बत्वे की डंडियों को पकड़का हलके आतों से पत्या निकाल लेंगे और डंडिया हटा देंगे, सारा बत्व ऐसी तरह तियार करेंगे अब बारी है पालक की, पालक को वेसी तरह तोड़ कर तियार करेंगे पालक एक एक पत्यों को तोड़ कर डंडिया हटा देंगे सारा पालक हमने शी तरह तोड़ कर तियार कर लिया है अब बारी आती है है इने वाश करने की इन्हे कम सकम 2-3 बार वाश करेंगे क्योंकि हरी पत्तियों में बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है पालक और बत्तुवा हमने वाश कर लिया है इसके बाद इसे इस टैनर में रखेंगे जिससे की एक्स्टा पालिया निकल जाए सरसो भी हमने वॉश कर ली है अब बारी है पालक को काटने की पालक को मुठ्षी मेश बंखडकर रफ्ली चॉप करेंगे साग को अबालने के लिए कटवे पालक को कूकर में हमने डाल दिया है अब बचा है बथवा कुकर कर ढकन बंद करेंगे कुकर गयस पर रखकर फुल फ्लेम पर एक मीडियम फ्लेम पर चार बिसे लगाएंगे कुकर ठंडा आने पर कुकर खोल कर साग को पोटेटो मेशर या मतनी से मत लेंगे साग को हमने अच्छे से मैश कर लिया है अब साग छोकने के लिए गयस पर क प्याज का थोड़ा कलर चेंज होने पर दो पिंच हिंग डालेंगे लोव फ्लेंबर इसे बूहनेंगे साग में बैडनें के लिएड़ से तीन मिनट तक लगातार चलाते उसे बूहनेंगे इसके बाद तड़कें में डालेंगे दो साबूत सूखी-LAL-MIRC जादा बी डाल सक यसकी टमाटर की पूरियू डालेंगे, तो थोड़ा देसी गी और डालेंगे, पंजाबी रैसेपिस में देसी की ज़्यादा ही डलता है, आप अपने अनुसर गी गम ये ज़्यादा डाल सकती है, मसाले से गी अलग होने पर अगलोवा साक डालेंगे, कुकर का दो का थोड़ मिनट तक cook करेंगे, 4-5 मिनट के बाद साग को पलतेंगे, 4-5 मिनट लो फ्लेम पर रो डखकर cook करेंगे, साग हमारा बन गया है, गैस की फ्लेम हमने ओफ कर दी है साग के उपर डालने के लिए एक तड़का बनाएंगे, तड़का पैन में बटर डालेंगे बटर के मैल्ट होने पर, 1-6 कटे गुए अदरक के लच्छी डालेंगे 2-3 मिनट तक इसे फ्राइ करेंगे, इसके बाद 2-3 सुकी लाल मिश्ट डालेंगे, 1-2 मिनट तक फ्राइ करेंगे गरम गरम तड़के को गरम गरम सरसो के साग के ओपर डालेंगे हमारा गर्मा गर्म सर्चों को साख सर्व करने के लिए तैयारे इसे मक्य की रोटी के साथ सर्व करें साख को हमने थोड़ा सा पतला रखा है आप चाहें तो इसे ठिक कर सकती है आज की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें फिर मिलेंगे एक नही रेसिपी के साथ अब तक के लिए बाए बाए और टेक कियर